नमस्कार, आप देख रहे हैं ABP Sports Live. आपके साथ ABP Sports Live पर जुड़ गए हैं और भारत को WOMENS T20 WORLD CUP के पहले मुकाबले में न्यूजीलैंड ने करारी शिकस्त दे दी है। भारत और न्यूजीलैंड के बीच पहला आ, भारत का मुकाबला खेला गया T20 WORLD CUP, WOMENS T20 WORLD CUP 2024 का, जहां पर न्यूजीलैंड ने भारत को अट्ठावन रनों से करारी शिकस्त। एक तरफा मुकाबला न्यूजीलैंड के लिए, बिल्कुल कहीं कंपटीशन में दिखी नहीं भारतीय टीम। चाहे आप बल्लेबाजी की बात करें, चाहे आप गेंदबाजी की बात करें, बल्लेबाजी में कंप्लीट फॉल डाउन हुआ, विकेट विकेट लगातार गिरते गए, कोई एक बल्लेबाज टिका नहीं वहां पर। शुरुआत सबको मिली बट बड़ी पारी में कन्वर्ट करने में सब लोग नाकामयाब। उसके बाद अगर आप गेंदबाजी देखें, गेंदबाजी का बॉलिंग कार्ड उठाकर देखें, दीप्ति शर्मा बहुत मार पड़ी है। आशा शोभना ने थोड़ी अच्छी गेंदबाजी करी जरूर, बट इतनी बेहतरीन नहीं कि न्यूजीलैंड को एक मेमॉस टोटल तक जाने से रोक सकें। एक सौ इकसठ, यहाँ पर मैं मेमॉस टोटल ही बोलूंगा क्योंकि इस ट्रैक पर एक सौ इकसठ बनाना बहुत बड़ी उपलब्धि।
बिल्कुल ठीक आपने कहा, ये कहीं ना कहीं भारत मैच खुद से हारा है। अगर आप देखें इस पूरे मैच में जिस तरीके से परफॉर्मेंस रहा, न्यूजीलैंड कई गुना बेहतर खेला, चाहे हम बैटिंग की बात करें, बॉलिंग की बात करें, फील्डिंग की बात करें, भारत ने इस मैच में कुछ अच्छा नहीं किया। बैटिंग में देखिए पूरी तरह से कोलैप्स हुआ Team India, ऊपर से लेकर के। मैं शुरू से कह रहा था कि टॉप चार बल्लेबाजों का रन बनाना ज़रूरी है और वही हुआ। चार के बाद जो बाकी के चार आए उन्होंने भी कुछ नहीं किया, चाहे स्मृति मंधाना आप ले लीजिए, चाहे शेफाली ले लीजिए, चाहे हरमनप्रीत ले लीजिए, जैमिमा रॉड्रिगस ले लीजिए, सबको स्टार्ट मिला, दस बारह पंद्रह रन उन्होंने बनाए, लेकिन किसी भी एक खिलाड़ी ने वो सोफिया वाली पारी नहीं खेली जो न्यूजीलैंड की कप्तान खेल के गई। एंड तक कोई नहीं लेके गया। और उसके बाद आप देखिए उन्नीस ओवर बैटिंग हुई लेकिन रन सिर्फ एक सौ एक बने और बड़ी हार, अट्ठावन रनों से हार हुई है। और बहुत सारे आप पॉइंट्स निकाल सकते हैं इसमें, बहुत खामियां रही, लेकिन ये हार बहुत चुभने वाली है क्योंकि अगला मैच पाकिस्तान से है और पाकिस्तान जीत चुका है।
देखिए बिल्कुल पाकिस्तान श्रीलंका से जीत कर आया है। भारतीय टीम का अगला मुकाबला पाकिस्तान से होना है। दबाव कंप्लीटली भारतीय टीम के ऊपर है क्योंकि पाकिस्तान जीत के साथ टूर्नामेंट का शुरुआत करके आ रही है। भारतीय टीम आ, पहला ही मुकाबला हार गई है, न सिर्फ हारी है बल्कि एक आ, आ, बड़ी हार भारतीय टीम को यहाँ पर हिस्से लगी है क्योंकि आप न्यूजीलैंड से हारते हैं, आ, आप एक सौ इकसठ रन पहले तो बनवा देते हैं और सिर्फ एक सौ एक, एक सौ दो रनों पर आप ऑल आउट हो जाते हैं, तो कहीं ना कहीं निराशाजनक प्रदर्शन भारतीय टीम का और कॉन्फिडेंस यहाँ से बहुत नीचे जाएगा। इस मुकाबले में कुछ की पॉइंटर्स जहां पर भारतीय टीम पीछे रहेगी। सबसे पहला आपका ओपनिंग पार्टनरशिप, जो आप, आ, आपकी जो उम्मीद थी कि अगर ये अच्छी होती है, ओपनिंग पार्टनरशिप अच्छी होती है तो निचले क्रम के बल्लेबाजों को एक हेल्प मिलेगी, एक, एक बेस, एक फंडामेंटल मिलेगा कि आप एक सौ इकसठ की रन चेज के लिए जा सकते हैं, बट वो फेल। वहीं दूसरी ओर न्यूजीलैंड के लिए ओपनिंग पार्टनरशिप, ओपनिंग पेयर बहुत अच्छा करके गया, सड़सठ रनों की साझेदारी हुई। उसके बाद मिडिल ऑर्डर हमारा बिल्कुल खामोश रहा। दूसरी ओर सोफी डिवाइन ने उधर बेहतरीन प्रदर्शन किया, अमीलिया केर ने उनका साथ निभाने की कोशिश की बट उनका आ, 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 जो स्टार्ट उनको मिला था उसको कैपिटलाइज नहीं कर पाई। तीसरी चीज़, जब दूसरी पारी में भारतीय टीम बल्लेबाजी करने आई तो वहां पर न्यूजीलैंड के स्पिनर्स को काफ़ी ज़्यादा मदद मिल रही थी, गेंदबाजों को काफ़ी मदद मिल रही थी, आउटफील्ड भी बहुत स्लगिश, थोड़ा सा स्लो बिहेव कर रहा था। पहली पारी में भारतीय स्पिनर्स को उतना ज़्यादा कुछ मदद देखने को मिली नहीं, लेकिन एक कंट्रोवर्शियल चीज़ इस मुकाबले में हुई, वो रन आउट अमेलिया केर का। आ, क्या वो रन आउट थी या नहीं थी, इसको लेकर लगातार बवाल मचा हुआ है। हरमनप्रीत कौर ने वहां से थ्रो किया, वो आउट हो गई, वो रन चुराने की फिराक में थी अमेलिया केर और सोफी डिवाइन, बट वो रन आउट हुई, अंपायर ने ओवर फैसला वो ओवरटर्न कर दिया। वो अमेलिया केर निकल चुकी थे डगआउट के लिए कि अब मैं आउट हूं, बट उनको बुलाया गया, उनको रोका गया। इस पर बवाल खड़ा हो गया सोशल मीडिया पर और इस पर बात भी हो रही है, ये कैसी अंपायरिंग है।
बहुत समय से परे था वो जो फैसला था, उसको समझने में हमें भी बहुत टाइम लगा कि क्या सोच करके वो आपने वापस पलट दिया फैसला और नॉट आउट दे दिया, क्योंकि एक समय पर पूरी तरह से आउट लग रहा था। ऑब्वियसली जब आप कह रहे हैं कि ओवर ख़त्म हो चुका है तो फिर आपको न्यूजीलैंड के बल्लेबाजों को रन नहीं लेना चाहिए था। दोनों बल्लेबाजों ने रन पूरा कंप्लीट किया।
और वो डेड बॉल हुई भी थी नहीं ना, हुई भी नहीं था ना।
हाँ,
कप्तान हरमनप्रीत के हाथ में जब गेंद है तो आप उसमें से रन चुराओगे तो वो तो ऑब्वियसली थ्रो करेंगे रन आउट के लिए
और थोड़ा सा वो स्लो हो गई थी ज़रूर माना कि, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो एक्टिव नहीं थी फील्ड पर, वो एक्टिव पूरी तरीके से थी।
कि बॉल डेड हो गई। Exactly,
और जब उन्होंने देखा कि न्यूजीलैंड के खिलाड़ी रन भाग रहे हैं, जब आप अपने रन काउंट करा रहे हैं, तो उन्होंने वही किया जो करना था एक फील्डर को, आ, अपनी विकेट कीपर को बॉल थमाई, उन्होंने रन आउट क्लियरली दिख रहा था, रन आउट था। उसके बाद इतनी देर मैच रुका रहा, बहस होती रही, अंपायर्स आ गए, उनके कोच आ गए इंडियन टीम के, शेफाली इधर बोल रही है, इधर से स्मृति मंधाना, इधर से हरमनप्रीत, और डिस्कशन के बाद अंपायर पूरी तरह कन्विंस करने में लगे, जो आउट हो गए खिलाड़ी उसको वापस बुला लिया गया, नहीं आप बैटिंग कीजिए। तो ये मुझे लगता है कि इस पर थोड़ा सा ज़रूर आप सोचना चाहिए, ऑर्गेनाइजर्स को, आईसीसी को भी सोच सोचना चाहिए इसे, क्योंकि कल के मैच में भी ऐसा ही एक कुछ हैरत अंगेज चीज़ हुई थी जब पाकिस्तानी रुमाल वाला मसला हुआ था, और वो स्टोरी हमने की हुई है, आप ज़रूर देखिएगा।
क्योंकि आईसीसी जैसे आ, आ, मतलब रुमाल वाला मसला जो हुआ था,
लेकिन सेम टू सेम एज मिलता मिलता यहाँ पर आप।
मतलब ऐसे अगर देखें आप आईसीसी टूर्नामेंट्स में, आप वर्ल्ड कप जैसे स्टेज पर ऐसी कुछ अंपायरिंग गलतियां अंपायरिंग में और ऐसे कुछ फॉल्स मतलब अनएक्सेप्टेबल है ना, ये जीत और हार के बीच का एक बड़ा अंतर बन सकते हैं, राइट। वहाँ पर हो सकता है अगर अमेलिया कौर का विकेट, हालांकि उसके बाद ज़्यादा उन्होंने कुछ हार्म नहीं दिया भारतीय टीम को, आ, बट अगर एक दो गेंद पहले विकेट गिरा होता तो क्या पता सिनेरियो कुछ और होता, क्या पता चीज़ें बदल जाती, बट ये सिर्फ अब कहने की बात है। लेकिन निराशाजनक प्रदर्शन भारतीय टीम का पहले मुकाबले में। हालांकि अब भारतीय टीम का अगला मुकाबला चिर प्रतिद्वंदी पाकिस्तान से है, वहां पर भारतीय टीम कंप्लीटली प्रेशर में होगी, दबाव में होगी। पाकिस्तान वहीं दूसरी ओर जीत के साथ आगाज करके टूर्नामेंट का आ रही है, तो एक इंटरेस्टिंग मुकाबला देखने को मिलेगा। आपके हिसाब से क्या लगता है कि जो पहला मुकाबला भारतीय टीम न्यूजीलैंड से अट्ठावन रनों से हारी है, कहाँ गलतियां हुई हैं, कहाँ चूक हुई है भारतीय टीम से, इसके बारे में अपनी राय हमें आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और स्पोर्ट्स और वुमेन्स ट्वेंटी वर्ल्ड कप से जुड़ी तमाम अपडेट्स और जानकारियों के लिए ABP Sports Live को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा।